हेलो गाइज, मैं परपटी यूट्व चैनल में आपका श्वागत है, मैं दिनेश वर्मा फॉम वेलकम होम्स, आज हम बात करेंगे M3M मरीना के बारे में, M3M मरीना जो की वन आफ दी लग्जरी प्रोजेक्ट है, सेक्टर 68 गुरू ग्राम में, अभी हम खड़े हुए हैं M3 मरीना में, जो की 13.21 एकड़ का प्रोजेक्ट है, जिसमें एप्रॉक्स 950 अपार्टमेंट्स है, अगर मैं बात करूँ M3M प्रोजेक्ट के वारे में, तो इसके अंदर टोटल 9 टावर्स है, 9 टावर्स में से मेरे लेफ साइड में जो आप देख पा रहे हैं, या M3M सेरा के टावर्स है, जो की 4 टावर्स है, जिसके अंदर 2BHK और 2 प्लस इस्टडी के यूनिट्स है, फ्रंट पे अगर आप देखेंगे तो 2 प्लस इस्टडी है, बैक साइड के 2 प्लस 2BHK है, इसके बाद मैं आपको बताना चाहूंगा, जो की आप मेरे बैक साइड में देख बैक में 2 टावर्स हैं, जो की M3M नेचुरा के नाम से है, दोनों ही टावर्स में सेम साइज है, जैसे आपने M3M शेरा के बारे में मैंने आपको बताया, उसके अंदर भी सेम 2BHK और 2BHK प्लस इस्टडी है, फ्रंट के यूनिट सारे 2BH के है, इसके बाद मैं आपको ब दोनों टावर्स में जो फ्रंट के यूनिट है, इसके अंदर आपका 2BHK है, जो की 1330 स्काइर फिट का एरिया है, 3BHK में 2 साइज है, 3BHK में जो हमारे पास साइज है, वो है हमारा 1650 स्काइर फिट, जो की स्मॉल साइज है, जिसमें 3BHK वे 2 टौलेट वाथरूम है, इ उसके बास जो एक और यूनिट है, वो है हमारा 1746 स्काइर फिट, जिसके अंदर 3BHK 3 टौलेट वाथरूम है, जो की हमारा 3 वाथरूम मेडियम साइज है, इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूंगा की एक हमारा टावर है, जो M3M आइकोनिक के नाम से है, जस्ट आप मे हम स्टार्ट करेंगे वाथिका चौक से, यह अभी मैं वाथिका चौक पर गूँ, जो मेरे सामने की तरफ है, वो गॉल्फ कोस एक्स्टेंशन रोड है, यह लेफ्ट साइड में मेरे सामने जो बिल्डिंग दिखाई दे रहे है, यह वाथिका सिटी है, और अगर लेफ्ट यह अभी टूलिप चौक की तरफ से निकलेंगे, तो यह आप देख सकते हैं मेरे हम साउथन पराफेरी रोड पर है, जो सामने एक टॉलिस्ट विल्डिंग दिखाई दे रही है, वो टाठा पिरमांती है, टाठा पिरमांती के जस्ट पहले राइट साइड में कमर्शियल है, यहां पर अलड़ी टीशियस का स्टार्ट होने वाला है, यहां से लगबग हम और अगर 500 मीटर के आसपास और आगे चलते हैं, जो कि अच्छली वाटिका चौक से जो टुलिप चौक से पहले, एसपी आर से हम टर्न लेते हैं, वो करीब एक से सवा किलो मीटर का पैच ह तो यह जस्ट मैं अभी टाटा प्रिमंदी के पुजिट साइड आ चुका हूँ, जो की करीब 700 से 800 मीटर है, यहां से मैं और करीब 300 से 400 मीटर आगे चलूँगा, तो यह मेरे जस्ट राइट साइड में टाटा क्रॉस करने के बाद, और हम टुलिप का जो टर्न है, वहां प दे रही है जस्ट, यह आपका क्रिस फ्लोरेंस है, जो की मल्टी स्टोरी अपार्टमेंट्स है, अभी इसका पॉजिशन होना बागी है, तो यहां से हम होते हुए, जस्ट अभी हम यहां लगवक 100-500 मीटर आगे से लेफ्ट ले लेंगे, यह मैं यहां से टर्न ले लूँगा, तो यह लेफ्ट साइड में हम टुलिप की तरफ चले जाते हैं, सेक्टर 69, 70, 70 यह की तरफ, यह मेरे सामने टुलिप दा लीफ है, टुलिप पर्पल लेफ्ट साइड में आ जाता है, यहां पे दो यह कमर्शियल बिल्डिंग है, जो क इसे टुलिप चौक पर भी काफी मार्केट बनी ही है, यहां रेटेल है, इसे क्रॉस करते ही राइट साइड में टुलिप का क्लव हौस का काम चल रहा है, जो कि 1.5 एकर का है अप्रोक्स, यह आप देख सकते हैं, मेरे लेफ्ट साइड में जो बिल्डिंग दिखा ही दे र यह एंट्री है टुलिव वालेट की देन हम यहां से सीज़े चलेंगे यह मेरे राइट साइड में इंडियास फर्स्ट लग्जरी रेटेल जो की एलान गुरूप का है एलान एपक यह मेरे राइट सेड में कस्टन जली है जिसका अभी नेर बॉत साल साल और लगेंगे बजेशन में देन हम यहां से थोड़ा सा फास्ट चलेंगे आगे की दरफ तो यह मैंने बीपीटीपी चॉक क्रॉस कर दिया है मैं एस्पिया से लगवग सबा किलो मेटर आगे आगया हूँ यह बिल्कु सीधा रोड जाता है अपका सेक्टर 68 की दरफ यह यहां से आप देख रहे होंगे कि यह सीधा सेक्टर 68 की दरफ जाएंगे सामनी यह टी पॉइंट बनता है तो मैं टी पॉइंट से लफ ले लोगा राइट साइड में मेरे पलड़ा गाउं आता है राइट साइड में जो कि सीधा आपका एनचेट की दरफ यह रास्ता निकलता है यहां से मैं लेफ्ट लेके आगे टी पॉइंट पर आऊंगा जो कि टीकली रोड आ जाता है आपका जो पाथवेजिर इंटरनेशनल के लिए जाता है अरावली हिल्स अंसल फार्माउसेस के लिए यहां से मेरे राइट साइड में रोड जाएगा तो यह लगवग आपका एक सवा किलोमेटर का पैच है जो कि सिंगल रोड है अभी यहां पे रोड बना नहीं है प्रॉपर अदर्वाइस यहां पे आपका 30 मिटर का रोड बनना है यह मेरे सामने जो आप देख रहे हैं स्टुपर टेक ख्यूज है जो शामने टावर होना है इसका बजेशन में अभी साइड 6 से आजमेने लगेंगे और यह हम आ जोगे हैं M3M मरीना के एंटरेंस पर, M3M मरीना, Sera, Natura तो यह हमारा सेकेंड एंटरेंस है basically, फर्स्ट एंटरेंस अपका सोना रोड की दरब से है, जोकि सोना रोड से सिर्फed एक किलो मिटर होगा तो अभी फंक्शनल है वो आपका second entrance है जसे हम अभी एंटर कर रहे है यहाँ पर दो जगापे security system है एक man gate पर एक man gate से लगवग 50 मिटर अंदर आने के बाद यह मैं हाँ से एंटर करते हुए जा रहा हूँ तो यह हमारा driveway है basically यह मैं club house के सामने आगा है यहाँ से project आपका tower start हो जाते हैं जो कि सबसे पहरे natural tower है यह आप अगर देख पहेंगे तो club aqua है जो की मेरे left side में है यहाँ से यह club aqua की building होगी आपकी यहाँ पर सारे indoor games हैं आपके multi-purpose hall है आपका banquet hall है आपका देन gymnasium हो गया squash हो गया वो सारी facilities इसके अंदर है indoor games के अंदर उसके लिए मैं एक बार अलग से details में आपको presentation दे दूँगा देन यह आप देख सकते हैं यह club का entrance है यह मैं थोड़ा zoom करके आपको दिखा दिता हूँ यह reception area है नीचे देन यह shopping arcade है जो कि अंदर ही कुछ shops बनाई हुए जो society shops है यहाँ पर grocery आपको मिल जाएगा तो basically grocery store है chemist हैं यहाँ पर देन आपका shalloon start होने वाला है देन मैं यहाँ से बात करूँगा तो यह मेरा iconic tower पर आ जाते हैं अब ही हम खड़े हुए है iconic tower की lift lobby area में जो कि हमारा lobby है यह और यह अगर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर security guards खड़े हुए हैं यह हमने यहाँ पर पूरे security परपस से पाकी CCTV camera लगे हुए हैं हमारे fully saintly air conditioning lobby है जिसमें sitting area है अगर आप देख रहे होंगे तो यह हमारा sofa चाहेड या sitting arrangement हो गया, arts हो गया, paintings हो गई, तो यह एक luxury lifestyle के लिए सारी चीज़े की गई है मैं आपको दिखाना जाओंगा जैसे कि यह हमारी service lift है इस tower में तीन lift है, iconic tower में जिसमें यह हमारी service lift है और आगे की दरफ अगर आप आएंगे तो यह दो हमारी passenger lift है, एक यह lift होगी, जो कि high speed elevator है सारी ही, एक यह lift होगी, जो दो lift है, जो कि 30 floor तक जाती है एक अबी हम आ चुके है, यह apartment entrance पर जो कि 9th floor पर है, यह apartment पर enter करते हुए, मेरे just left right में study room है यह हमारा study room होगा यह आपका drawing landing area इसके साथ बालकनी अटेज़ होगी, इसके साथ बालकनी अटेज़ होगी, इसके साथ बालकनी में होगी यह हमारा पैसेज होगा क्योंकी master bedroom और bedroom और kitchen के लिए है यह आपका kitchen होगा and kitchen के साथ, you will have a sink, tap and gas pipeline then kitchen also have a utility balcony, you can put your washing machine here यह अपका common washroom हो, यह हमारा first bedroom होगा 10.6 by 10.4, इसके साथ waterproof space है and balcony होगा you can see the balcony so this is your master bedroom you will have a wooden flooring in each bedroom इसके साथ यह अपका wallowed space and again you can do the washing here with complete fitting switcher and now if you look the balcony here six feet like balcony the central green station this is the water body, amputator, clubhouse and central green area so this is your 2 plus study apartment which is 1507 so this is your 2 plus study apartment which is 1507 so this is 16880 at Indianapolis कर दो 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 कर दो